तो यार क्या हाल है and welcome back to another useful and helpful video मैं हूँ डीडी आपका यार और आज बड़े दिनों के बाद मेरे हातों में खुजली हो रही है क्योंकि हम लोग करने वाले हैं अन्बॉक्सिंग एक microphone का और ये जो microphone है ये मुझे भेजा है एक company ने जिसका नाम है डेटी microphone और इस product का नाम है वी लैव लैवलियर microphone अब लैवलियर microphone का मतलब होता है लैपल microphone या कॉलर microphone तो डेटी जो company है उन्होंने मुझे ये product भेजा है ताकि मैं इसको अन्बॉक्स कर हमको इसको test करना पड़ेगा इसके audio samples आपको मैं दिखाने वाला हूँ और कोशिश करेंगे इसको compare करने की ऐसे ही एक product के साथ जो की है road microphone की तरफ से तो ये सारी चीजे होने वाली है इस वीडियो में इस वीडियो को end तक जरूर देखना स्वागत है आप सब का आम साइड में आप देखेंगे तो microphone की तस्वीर है और जो length है cable की वो है 5 meters तो बहुत लंबी wire आपको मिलती है इस microphone के साथ पीछे की तरफ आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आप इसको connect कर सकते हैं अपने DSLR या mirrorless camera के साथ और यहाँ पे आपको box के content मिलत हैं box के अंदर आपको मिलता है V-Lav microphone, एक fur windshield, एक carrying pouch, foam windshield और एक microphone tie clip, side में कुछ features दिये गए हैं इस microphone के, इस microphone में low self noise है यानि कि microphone का जो खुद का noise होता है वो इसमें काफी कम है तो आपको अच्छी quality मिलेगी audio की, इसके साथ साथ यह multi device compatible है यानि कि आप इसको use कर सकते हैं DSLR, mirrorless camera और अपने mobile phone के साथ भी, यह microphone battery powered है और इसमें आपको मिलता है long battery life, कितना battery life मिल रहा है यह specifically दिया नहीं गया है, इसके साथ आपको मिलता है working status indication तो यानि कि अगर battery down हो जाती है तो indication आपको मिल जाएगा और आपको battery replace करनी पड़ेगी, तो quickly इसको unbox कर देते हैं और देख जो की brand का नाम है और पीछे आपको मिल जाता है ऐसा वाला buckle जो आप लगा सकते हैं अपने belt पे और carry कर सकते हैं इसको traveling के time, आइए इसको open कर देते हैं, सबसे पहले आपको मिलता है यह fur windshield जिसको आप use कर सकते हैं इस microphone के साथ खास करके windy conditions में, इसके साथ आपको मिलता है यह microphone और यहाँ पर आप देख सकते हैं microphone पर जो है windshield चड़ा हुआ है और इसको खोलेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो wire की length है वो काफी जादा लंबी है, 5 meter की length है तो आप इसको outdoor में भी use कर सकते हैं काफी आसानी से vlogging के time पे, जो चीज मुझे अच्छे लगी है कि यहाँ पर एक velcro का belt दिया गया है जो की microphone के साथ ही connected है तो आप इसको lose नहीं करेंगे और आप इसको आसानी से वापस wrap करके इस pouch में डाल सकते हैं, microphone का जो construction है वो काफी जादा अच्छा है खास करके इसका जो grill है वो metal का बना हुआ है जो की बहुत ही अच्छी बात है, इसके साथ साथ आपको मिलता है यहाँ पे यह clip जिसको आप लगा सकते हैं अपने shirt या T-shirt पे, center में आपको मिल जाएगा यह driver जो की सबसे important part है इस microphone का, इसी के अंदर आपको मिल जाएगा एक battery compartment जहाँ पे हैं दो battery cells LR41 गे, नीचे आपको मिलता है यह 3.5 mm का jack और यह TRRS वाला jack है, लेकिन इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको use कर सकते हैं mobile phone और DSLR के साथ, तो यार बाते तो बहुत हो गई इस microphone के बारे में, अब इस microphone में बात करते हैं और देखते हैं कुछ audio samples कैसे यह sound करता है, ओके गाइस बड़े दिनों के बाद हम अपने terrace पे आए हैं test करने के ओके अब जो आप audio सुन रहे हैं यह record हो रहा है इस microphone के साथ और थोड़ी बहुत हवा भी चल रही है तो आपको एक अंदाज आ जाएगा कि audio quality कैसे आ रही है, इसके साथ एक wind shield भी आता है जिसको हम लगा सकते हैं लेकिन फिलाल मैंने उसको लगाया नहीं है, यह एक टेस्ट करेंगे हमारे iPhone 12 Pro के साथ यह जो audio आप सुन रहे हैं यह record हो रहा है iPhone 12 Pro के internal microphone के साथ, अब connect करेंगे इस microphone को और test करेंगे इसकी audio quality कैसे है iPhone 12 Pro के साथ, ओके तो आब हमने connect कर दिया है इस microphone को मेरे iPhone 12 Pro के साथ, जैसे कि मैंने पहले कहा था कि यह एक universal microphone है, यानि कि इसको आप यूज़ कर सकते हैं DSLR और mobile phones के साथ दी, तो इसको हमने connect किया है हमारे iPhone 12 Pro के साथ, और कुछ ऐसे इसकी audio quality आती है, बतना comment section में कैसे है इसकी audio quality, अब हम compare करेंगे इस microphone को, ऐसे ही एक microphone के साथ, यह है road का smart lab plus, जो की एक बहुत ही popular microphone है, यह भी एक lavalier या lapple microphone है, लेकिन इसका जो wire का length है, वो काफी कम है, और यह generally use होते हैं mobile phones के साथ, तो अगर आप इसको use करना चाते हैं, अपने DSLR या mirrorless cameras के साथ, तो आपको ऐसा वाला एक converter लेना पड़ेगा, या आपको लेना पड़ेगा इनका अलग वाला version, जो कि सिफ DSLR के लिए आता है, अब बात करते ह अब बारे में, तो अगर मैं बात करूँ, Rode Smart Lab Plus की, तो इसकी official pricing है 6000 और 7500 के बीच में, और इसको आप use कर सकते हैं mobile phones के साथ, और अगर आप DSLR या mirrorless के साथ यूज़ करना चाते हैं, तो आपको converter यूज़ करना पड़ेगा, और रही बात DATI के V-Lab microphone की, तो इसकी जो official pricing है, वो है 4590 रुपीज, तो under 5000 आपको एक multi-purpose microphone मिल रहा है, जिसको आप use कर सकते हैं, अपने DSLR, अपने mobile phone या mirrorless cameras के साथ, और अगर आप खरीदना चाते हैं इस microphone को, तो link description में है, वहाँ पे जाके आप इसको खरीद सकते हैं, यह वीडियो अच्छा लगा है, तो इसको like और share ज कुछ और वीडियो हैं, जिनको देखके आप कुछ नया सीख सकते हैं, और यहाँ पे click करके आप कर सकते हैं, चैनल को subscribe, घंटी दबाना, भूलना मत, आज कई वीडियो ही भी खतम करता हूँ, मैं आपसे मिलने आऊंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्त रहि मस रहिए और ब्यस रहिए